हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी चटपटे चटकारेदार chapli kabab की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होंगे ये। अगर आप मेरी टिप्स और को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपके कबाब बहुत ही शानदार बनेंगे और खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा और सब आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे घर में। जो भी इसे खाएगा बहुत ही जूसी और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं ये। आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, बीच से स्किप नहीं करना, तो आपके chapli kabab बहुत ज़बरदस्त बनकर तैयार होंगे। चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैं एक मिक्सी का जार लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ टीस्पून के करीब साबुत धनिया, वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा लिया है जो नॉर्मल होता है। बेसिकली इन कबाब में अनारदाना ज़रूर जाता है। अगर आपके पास अनारदाना है तो आप वन टीस्पून के करीब ज़रूर डालें, पर मैं यहाँ पर नींबू का यूज़ करूँगी क्योंकि हर किसी के पास अनारदाना अवेलेबल नहीं होता है और इसका पाउडर बना लूँगी। यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और छः से सात हरी मिर्च ली हैं। इसका हम पेस्ट बना लेंगे, इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे। और यहाँ पर मैंने कीमा लिया है, इसमें मैंने ट्वेंटी परसेंट फ़ैट लिया था और इसको हमने मिक्सी के जार में डालकर फाइन पीस लिया है। और इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड कर देंगे। यहाँ पर वन टीस्पून नमक ले रही हूँ, वन टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई मिर्च ली है। और यहाँ पर one teaspoon ginger garlic paste डाला है। वन टीस्पून यहाँ पर मैं शाही ज़ीरे का यूज़ कर रही हूँ। और यहाँ पर जो हमने धनिया और ज़ीरे का पाउडर डाला था वो ऐड कर देंगे। और जो ये टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखा था उसे ऐड कर देंगे। और यहाँ पर मैं टू टीस्पून के करीब नींबू का रस डाल रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मैंने अनारदाना नहीं डाला है। और यहाँ पर हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने मक्के का आटा लिया है। मक्के का आटा इसमें ज़रूर जाता है और इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि हमें मिक्सिंग बहुत अच्छे से करनी है और हाथ से इसे हम मिक्स करेंगे ताकि जो हमारे कबाब हैं उसमें बाइंडिंग बहुत अच्छी आए। इसे मैंने करीब पाँच से सात मिनट तक मिक्स कर लिया था और यहाँ पर टू मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली थी, इसे मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है और इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है और अब मैं ये भी ऐड कर दूँगी। और यहाँ पर मैं टमाटर भी दो मीडियम साइज़ के चॉप कर लिए थे और उसका भी मैंने पानी निकाल दिया था और उसे भी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। ध्यान रहे कि हमें यहाँ पर पानी ऐड नहीं करना है। और यहाँ पर अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक अंडा। अंडा यहाँ पर हम बाइंडिंग के लिए यूज़ करेंगे। अगर आप अंडा खाते हैं तो इसे ज़रूर डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसकी मिक्सिंग बहुत अच्छे से कर लेंगे ताकि जो हमारे कबाब हैं वो बहुत अच्छे बनकर तैयार हों। ध्यान रहे आपको मिक्सिंग इसकी बहुत अच्छे से करनी है ताकि जो हमारे कबाब हैं वो तेल में जाकर टूटे नहीं।
और इसे करीब मैं पाँच से सात मिनट तक और मिक्स कर लूँगी हाथ से। और उसके बाद मैं इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दूँगी। और पाँच मिनट हो गए हैं और अब मैं यहाँ पर अपने कबाब बनाना स्टार्ट करूँगी। यहाँ पर हम छोटा पोर्शन लेंगे और यहाँ पर कबाब बनाने के लिए मैंने एक पॉली ली है, इसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो प्लेट में भी इसे बना सकते हैं क्योंकि हाथ पर हमारे कबाब एकदम पतले नहीं बन पाते हैं। और इसे मैं हाथ से हल्के से प्रेस करते हुए अपने कबाब को बना लूँगी। ध्यान रहे कि हमें उतना ही पतला बनाना है जितना कि हम इसे हैंडल कर पाएँ। और अब मैं एक पैन में इसे फ्राई कर लूँगी। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर शैलो फ्राई करूँगी। यहाँ पर टू टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है मैंने एक पैन में और अब मैंने अपने कबाब को ऑयल में डाल दिया है और ऐसे ही करके मैं और कबाब ऐड कर दूँगी और इन्हें अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारे कबाब पे और कितने अच्छे से कबाब हमारे सिक गए हैं और ऐसे ही करके मैं अपने सब कबाब तैयार कर लूँगी। ये देखिए हमारे chapli kabab बनकर तैयार हो गए हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करना, इस ईद आप इसे ट्राई करना और खाकर सबको बहुत मज़ा आ जाएगा। अगर मेरी आप, आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.